हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस सेशन में ताम्रपाषाणिक संस्कृति को पढ़ेंगे। आपको बता दें, इसके पहले हम लोगों ने जो है नवपाषाण संस्कृति को पढ़ रखा था, जिसके वीडियो का लिंक हमने नीचे दे रखा है, जहां पर आप जाकर उसको आप देख सकते हैं। ताम्रपाषाणिक संस्कृति यानी कि ताम्रपाषाणिक ऐसा समयकाल जब मानव ने जो है पाषाण यानी पत्थर के साथ साथ जो है तांबे का प्रयोग किया, उसे हम लोग ताम्रपाषाणिक कहते हैं। ताम्रपाषाणिक संस्कृति का समयकाल 2800 से 700 बीसी माना जाता है। यहाँ पर हम लोग ताम्रपाषाणिक संस्कृति के रूप में नौ संस्कृतियों को पढ़ेंगे, जिसको हम लोगों ने चार फेज में बांट रखा है। पहला फेज है यानी कि ऐसा समयकाल जो सिंधु घाटी सभ्यता का पहले के समयकाल था, यानी कि इसका समयकाल 2800 से 2500 बीसी के बीच को हमने फेज वन में कर रखा है। इस फेज वन के तहत जो है गढ़नेश्वर संस्कृति आती है। गढ़नेश्वर संस्कृति ऐसी संस्कृति जो सिंधु घाटी सभ्यता संस्कृति के पहले की संस्कृति थी। ये संस्कृति जो है गुजरात क्षेत्र में पाई गई थी। फेज टू ऐसा समय काल जो सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन था, जिसका समय 2500 से 1750 बीसी था। इसके तहत पहला कायथा संस्कृति आता है, यह जो है मध्य प्रदेश क्षेत्र में पाया गया। दूसरा आहार या बनास संस्कृति, जिसके तहत तीन क्षेत्र आते थे, गिलुंद, आहार और बालाथल। बालाथल जो है राजस्थान क्षेत्र और थोड़ा सा गुजरात और दक्षिण भारत मालवा तक यह फैला हुआ था। तीसरा है सबलदा संस्कृति। सबलदा संस्कृति यह महाराष्ट्र क्षेत्र में आता था। इस प्रकार से जो है फेज टू के तहत जो है तीन संस्कृतियां आती हैं। वहीं फेज थ्री की बात करें तो ऐसा समय काल जो सिंधु घाटी सभ्यता के बाद था, ऐसी संस्कृति को जो है फेज थ्री के तहत हम लोग पढ़ेंगे, जिसका समय काल जो है 1750 से लेकर 1200 बीसी तक था। इसके तहत पहला जो है मालवा संस्कृति आती है, जिसमें महेश्वर, एरन, नौदा टोली और नगदा आते हैं। दूसरा रंगपुर संस्कृति है, जिसके तहत गुजरात क्षेत्र आता है। तीसरा प्रभोज संस्कृति, जिसके तहत गुजरात क्षेत्र ये भी आता है। तो रंगपुर और प्रभोज संस्कृति दोनों ये गुजरात क्षेत्र में आते हैं। चौथा है पूर्वी ताम्रपाषाणिक संस्कृति, इसके तहत जो है यूपी, बिहार और बंगाल आते हैं। यूपी का नरहन और खरहिड़ क्षेत्र, वहीं बिहार का चिरांद और सोनुवर क्षेत्र तथा पश्चिम बंगाल का पांडुराजर, दिबी और महिषदल क्षेत्र जो है पूर्वी ताम्रपाषाणिक संस्कृति के क्षेत्र के तहत आते हैं। वहीं फेज चौथे फ़ेज़ की बात करें तो चौथे फ़ेज़ का समयकाल जो है 1400 से लेकर 700 बीसी तक है, जिसके तहत जो है जोखे संस्कृति आता है। इसका क्षेत्र जो है महाराष्ट्र क्षेत्र के जोखे, दैमाबाद, इनामगांव, नेवासा, चंदौली, सोनागांव, प्रकाश और नासिक आते हैं। वहीं ताम्रपाषाणिक संस्कृत की विशेषता को जाने तो इसके तहत जो है पत्थर के साथ साथ मानव ने जो है धातु के रूप में तांबे का प्रयोग किया और सूक्ष्म पाषाण का यहाँ पर उन्होंने प्रयोग किया था। इन्होंने जो है कटाई के लिए ब्लेड का प्रयोग किया तथा यहाँ पर तांबे की कुल्हाड़ी भी पाई गई थी। यहाँ पर इन्होंने लघु बस्तियाँ भी अपनी बसा रखी थी और जिसकी संरचना जो है लघु था, यानी कि जो मकान ये लोग बनाते थे, छोटा मकान बनाते थे, जिसमें ईंटों, ईंट जो था सीमित मात्रा में इस्तेमाल करते थे और अधिकतर ईंट जो है कच्चे रहते थे। यहाँ पर इन्होंने इन्होंने मृत भांडों का भी प्रयोग किया और विभिन्न प्रकार के फसल जैसे गेहूँ, गेहूँ, जौ, चना का भी उगाया था। ये लोग पशुपालन भी करते थे तथा धार्मिक आस्था में भी ये लोग विश्वास करते थे, जैसे कि ये मृतक की शवाधान पद्धति को भी ये लोग अपनाते थे, जो कि एक धार्मिक आस्था का प्रमुख रूप था। वहीं अर्थव्यवस्था की बात करें तो अर्थव्यवस्था में जो है ये लोग कृषि और पशुपालन करते थे। ये लोग व्यापार के रूप में जो है शिल्प कलाएं का व्यापार ये लोग करते थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो प्रारंभिक परीक्षा विशेष जो है ताम्रपाषाणिक संस्कृति से प्रारंभिक परीक्षा विशेष क्या है, इसको हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयोग में लाया गया धातु कौन सा था? तो यह तांबा था, जो कि 5000 बीसी पूर्व या पहले इसको किया गया था प्रयोग, और बाद में कांसा और लोहे का यहाँ पर प्रयोग मानव ने किया था। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में जो है ताम्रपाषाणिक संस्कृतियाँ कहाँ कहाँ से मिली हैं, तो इसमें मालवा, मालवा से जो है मृदभांड, यहाँ से ताम्रपाषाणिक मृदभांडों में जो है उत्कृष्टतम जो है मृदभांड पाए गए हैं। दूसरा है नौदा टोली, नौदा टोली से कताई बुनाई का कार्य तथा प्राप्ति हुई है। कायथा की बात करें तो कायथा से मनके का हार यहाँ से पाया गया है तथा महाराष्ट्र से जो है महाराष्ट्र के दैमाबाद से तांबे के बने चार प्रमुख वस्तुओं की प्राप्त हुई है, जिसमें पहला हाथी, दूसरा साड़, तीसरा गैडा और चौथा रथ चलाते हुए मनुष्य है। इमाम गांव की बात करें तो इमाम गांव से जो है कच्ची मिट्टी के मकान, कलश समाधान पद्धति, कलश समाधान पद्धति यानी कि घर के नीचे जो है एक विशेष स्थान बनाकर वहां पर शव को दफनाना ही जो है कलश समाधान पद्धति कहलाती थी। नेवासा की बात करें तो नेवासा से जो है पटसन का प्रथम साक्ष्य जो है नेवासा से प्राप्त हुआ है। वहीं चाक निर्मित बर्तन तथा मृदभांड भी यहीं से प्राप्त हुआ है। ये मृदभांड जो है लाल तल पर जो है काली डिजाइन के डिजाइन किए हुए प्राप्त हुए हैं। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के ताम्रवती से जो है काले व लाल मृदभांड पर सफ़ेद रैखिक चित्रकारी वाला मृदभांड प्राप्त हुआ है। अब हम लोग ताम्रपाषाणिक संस्कृति का जो है मुख्य महत्वपूर्ण बिंदु देखें तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बिंदु के रूप में समाधान पद्धति यहाँ का बहुत ही महत्वपूर्ण है। समाधान पद्धति में देखें तो ये समाधान जो है दो तरीके से किया जाता था, पहला आंशिक और दूसरा पूर्ण रूप से। जो आंशिक था वो पूर्वी भारत में किया जाता था। इसमें जो है शव को जो है ऐसे खुले आसमान में रख दिया जाता था जिसमें पशु पक्षी और अन्य जानवर आकर उसको खाते थे और जब खा लेते थे तो जो शेष बचता था हड्डी और अन्य शेष उसको कब्र में रखकर दफना दिया जाता था। यही आंशिक जो है समाधान पद्धति थी जो कि प्रमुख रूप से अपनाया गया था ताम्र पाषाणिक संस्कृति में। वहीं पूर्ण रूप से देखें तो पूर्ण रूप से जो है ये पश्चिमी भारत में इसका प्रचलन था। महाराष्ट्र की बात करें समाधान पद्धति में तो महाराष्ट्र में सौ के सिर जो है उत्तर व पैर दक्षिण में कर कर यहाँ पर दफनाया जाता था तथा दक्षिण भारत में जो है सौ के सिर जो है पूर्व में और पैर पश्चिम में करके दफनाया जाता था। सर्वप्रथम चित्रित मृदभांडों के अवशेष जो है ताम्रपाषाणिक काल से ही प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट अब हम लोग जो है महापाषाण काल को देखेंगे। महापाषाण काल यानी कि ऐसा बड़े बड़े पत्थरों का काल ही महापाषाण काल कहलाया, जिसका समय काल जो है 1000 बीसी से लेकर 100 बीसी तक था। इसका क्षेत्र कहाँ था? तो इसका क्षेत्र जो है विंध्य पर्वत के दक्षिण की संस्कृति को जो है महापाषाण काल की संस्कृति कहा गया। महापाषाण बृहद आकार के पत्थरों का प्रयोग कर जो है विशिष्ट संरचना और डिजाइन का निर्माण करना ही महापाषाण काल की सभ्यता या संस्कृति कहलाई। विशेष रूप से जो है यहाँ पर समाधान पद्धति जो है यहाँ पर अपनाई गई थी। समाधान पद्धति क्या था कि मनुष्य के शव थे उनको जो है बड़े बड़े पत्थरों से ढक दिया जाता था और ढकने के बाद जो है बड़े बड़े पत्थरों से ढक दिया जाता था। यही समाधान पद्धति थी। इसके भौगोलिक क्षेत्र की बात करें तो भौगोलिक क्षेत्र में जो है महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र, तमिलनाडु और केरल इसके मुख्य भौगोलिक क्षेत्र थे। वहीं महत्वपूर्ण स्थल की बात करें तो महापाषाण काल के तो इसमें कर्नाटक आता है। कर्नाटक के हलूर, मस्की और ब्रह्मगिरी जो है इसके प्रमुख महत्वपूर्ण स्थल थे। आंध्र प्रदेश, आंध्र की बात करें तो पिकलीहल और तमिलनाडु के आदिचनलूर तथा महाराष्ट्र के जौनपाली इसके जो है महापाषाण काल के महत्वपूर्ण स्थल थे। महापाषाण काल को जो है लोह युगीन संस्कृति भी कहा जाता है, क्योंकि इस समय तक लोग जो है लोहे का प्रयोग करने लगे थे। इस संस्कृति के तहत जो है लोहे के बने विभिन्न वस्तुओं की भी प्राप्ति हुई है, जैसे कि तलवार, कुल्हाड़ी, तीरों की नोक, भाले की नोक और हसिया आदि यहाँ पर प्राप्ति हुई है। लोहे के अलावा भी अन्य धातुओं की भी यहाँ पर प्राप्त हुई है, जैसे कि सोना, चांदी, तांबा, कांस्य और आदि वस्तुओं की भी प्राप्ति हुई है। विभिन्न प्रकार के यहाँ पर मृदभांड पाए गए हैं, जैसे कि काले और लाल मृदभांड, काले और लाल के साथ साथ जो है सफ़ेद पट्टीदार भी यहाँ पर मृदभांड पाए गए हैं। यहाँ से जो है घोड़े के साक्ष्य पाए गए हैं। कब्रों से घोड़े की हड्डियाँ और घुड़सवार का शैल चित्र भी यहाँ से पाया गया है। महापाषाण कब्र निवास क्षेत्र से हटकर मिलते हैं। अक्सर अब भी देखते हैं कि जो कब्र होते हैं वो घर से दूर पर बनाए जाते थे, तो उस समय भी महापाषाण काल के जो कब्र होते थे वो निवास स्थल से दूरी पर बनाए जाते थे, जिसमें विभिन्न वस्तुएँ प्राप्त हुई हैं, जैसे कि लोहे व अन्य धातु की वस्तुएँ, मृदभांड, पशु हड्डियाँ, अनाज, मनके, हाथी दांत के आभूषण और रोम के सिक्के। रोम के सिक्के का क्या मतलब है कि यहाँ के लोग जो है रोम से व्यापार करते थे। अच्छा, महापाषाण काल से क्या नहीं प्राप्त हुआ है? तो यहाँ से जो है नगर व नगर योजना जो पद्धति अपनाई जाती थी नगर बसाने की, वो नहीं प्राप्त हुआ है। बृहद संरचनाएं, नगरों की बृहद संरचनाएं यहाँ से नहीं प्राप्त हुई हैं। लिपि व लेखन जो शैली थी यहाँ से नहीं प्राप्त हुई है। लंबी दूरी का व्यापार का साक्ष्य भी यहाँ से नहीं प्राप्त हुआ है तथा मानक माप तौल जो है का साक्ष्य भी यहाँ से नहीं प्राप्त हुआ है। इसके साथ ही साथ जो है कला के विशिष्ट नमूने भी जो है महापाषाण काल से नहीं प्राप्त हुए हैं। ये था हमारा महापाषाण काल।